नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, welcome to Magnet Brains, India's best online learning platform, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा education absolutely free of cost. आप हमारे यहाँ अपने स्कूल एग्जामिनेशन से लेकर बोर्ड एग्जामिनेशन और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सक्सेस की गारंटी ले सकते हैं, बशर्ते टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड कि आप और हम मिलके बहुत सारी मेहनत करेंगे। क्लास 10 बोर्ड्स, दुनिया के मतलब हमारे भारत में जब भी हम बात करते हैं जीवन में आगे बढ़ने की, सबसे इंपॉर्टेंट मोड होता है हमारे जीवन का, और उसी इंपॉर्टेंट मोड पे आपका पूरा ध्यान रखने के लिए Magnet Brains आपके लाया है क्लास 10 मैथमेटिक्स के हर एक चैप्टर का सारे फॉर्मूलाज का रिवीजन, जिसको देख के आप फटाफट सारे फॉर्मूलाज रिवाइज करके अपने क्विक एनालिसिस करके अपने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये है चैप्टर नंबर 15 जो कि हमारा लास्ट चैप्टर है probability. इसके पहले के सारे चैप्टर ऑलरेडी कवर हो चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगी आपको प्लेलिस्ट की, वहां से आप बाकी पूरे चैप्टर्स रिवाइज कर सकते हैं, जिससे आपके एग्जाम की तैयारी और मजबूत हो जाए और आप अच्छे तरीके से स्कोर कर पाएं। बातें अच्छी लगी तो प्लीज नीचे एक लाइक बटन देखो, उसको दबा दो, थोड़ा सा मजा आ जाएगा प्लीज, है ना। इसी के साथ साथ हम शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन बिना आपका जरा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले आपको थोड़ा सा क्लास नाइन्थ की ओर ले चलेंगे, जहां पे आपने पढ़ा है अबाउट एक्सपेरिमेंटल या एम्पेरिकल probability, जहां पे आपको ऐसे सिखाई जाती है probability कि किसी चीज को इतनी बार किया गया, उसको करने पे ये रिजल्ट इतनी बार आया, तो बताओ probability क्या होगी अगली बार जब करेंगे तो। फॉर एग्जांपल आपने कॉइन टॉस किया 1000 टाइम्स, उसमें से 545 बार हेड्स आया, 455 बार ये आया टेल्स आया। अब बताओ कितनी बार आएगा हेड्स अगली बार जब टॉस करेंगे तो क्या probability होगी हेड्स आने की, ठीक है। तो किसी चीज को करने के बाद उसकी probability निकालने का जो तरीका होता है वो होता है एक्सपेरिमेंटल probability का। परंतु ये जो probability है, ये जो फॉर्मूला है, ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है, इसको हम एक सीमित तक ही कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पे इनमें केवल वही एक्टिविटी हो सकती है जिसको रियल लाइफ में किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पे यदि आपको बारिश की probability निकालनी है, तब तो आप ये नहीं कर सकते कि मैं रोज बारिश करवाऊंगा उसके बाद डिसाइड करूंगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो फिर उस केस में हमको थोड़ा और एडवांस लेवल पे जाना पड़ता है, जो कि हम कक्षा 10वीं में जाते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट बातें एडवांस लेवल के बारे में चर्चा करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स। सबसे पहले हम बात करते हैं एलिमेंट्री इवेंट की, ठीक है। तो पहले तो आपको इवेंट क्या होता है ये ध्यान में होना चाहिए, और एक्सपेरिमेंट क्या होता है, इन दोनों का फर्क पता होना चाहिए, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंट होता है, मान लीजिए tossing a coin is an experiment, ठीक है। आप कॉइन को टॉस कर रहे हैं, ये एक एक्टिविटी, एक एक्सपेरिमेंट है। उस पे हेड्स का आना एक इवेंट है। ये डिफरेंस समझ में आ रहा है आपको? इवेंट मतलब किसी चीज का होना, और एक्सपेरिमेंट मतलब उस चीज के होने के लिए की गई एक्टिविटी। तो tossing a coin, throwing a dice और उसके बाद फिर ड्रॉइंग अ कार्ड, ये सारी आपकी एक्सपेरिमेंट्स हैं। और जो इवेंट्स हैं उसमें आप कहोगे टॉस कॉइन, कॉइन टॉस करने पे हेड्स आना, डाइस थ्रो करने पे चार आना, या पत्ते निकालने पे, कार्ड्स ड्रॉ करने पे कोई भी एक चीज आना, ठीक है, इस तरीके से। तो ऐसे इवेंट <clears throat> जिसमें केवल एक ही पॉसिबल आउटकम हो, ओनली वन आउटकम, उन्हें आप कहते हैं एलिमेंट्री इवेंट। उदाहरण के तौर पे जब मैंने कॉइन टॉस किया और हेड्स आया, या हेड्स आने का इवेंट अगर मैं चर्चा कर रहा हूं तो एक ही पॉसिबल चीज है कि हेड्स आएगा, ठीक है, हेड्स आ सकता है, तो उस केस में वो एलिमेंट्री इवेंट हो गया। यहां अगर आपको क्लियर नहीं होगा तो एक काम कीजिए, आप डाइस थ्रो कीजिए। डाइस थ्रो करते समय नंबर सिक्स का आना, नंबर सिक्स का आना एलिमेंट्री इवेंट है, ठीक है। हालांकि अगर कोई मुझे बोल दे कि इवन नंबर आना चाहिए तो ये एलिमेंट्री इवेंट <clears throat> नहीं है, ये एलिमेंट्री नहीं है। फर्क समझ में आया? नंबर सिक्स एक ही है तो एक जब आउटकम होगा तो आप उसे एलिमेंट्री इवेंट कहेंगे। इवन नंबर तीन है, दो, चार और छह, तो उस केस में वो एलिमेंट्री इवेंट नहीं बचेगा, वो बन जाएगा कंपाउंड इवेंट, जिसमें दो या ज्यादा एलिमेंट्री इवेंट हो जाते हैं, ठीक है। तो इस केस में आप कहते हैं कंपाउंड इवेंट। ये फर्क समझ में आ रहा है आपको? जब एक ही रिजल्ट होगा या इवेंट का एक ही उत्तर होगा तब आप कहेंगे एलिमेंट्री इवेंट। जब आपके पास एक से ज्यादा ऑप्शंस होंगे तब आप कहेंगे कंपाउंड इवेंट्स, ठीक है। चलिए, <clears throat> probability बेसिकली होती क्या है? probability का बहुत सिंपल सा फंडा होता है कि it is the study of chances of event happening. किसी चीज के होने की क्या संभावना है, क्या आकांक्षाएं हैं, क्या चांसेस हैं, उसे हम probability कहते हैं। मैंने दो तीन शब्दों में आपको बताया अलग-अलग, पर आपको समझ में आना चाहिए कि कहने का तात्पर्य क्या है। किसी भी चीज के होने की संभावना कितनी, उदाहरण के तौर पे बारिश पड़ने की संभावना, डाइस थ्रो करने पे चार आने की संभावना, एग्जैक्ट एक्सेट्रा। एन इवेंट, अब देखो यहाँ पे इवेंट की परिभाषा आ गई। An event for an experiment is the collection of some outcomes of the experiment, ठीक है। देखो एक्सपेरिमेंट करना मतलब एक्टिविटी करना, उसमें बहुत सारे आउटकम पॉसिबल हो सकते हैं, उसमें से किसी एक को पकड़ लेना इज कॉल्ड एन इवेंट। जैसे डाइस थ्रो करना इज एन एक्सपेरिमेंट और डाइस थ्रो करने पे ऑड नंबर का आना ये इवेंट है, ठीक है। An event associated to a random experiment is is said to occur in a trial if the outcome of the trial is one of the outcomes that favors E, ठीक है। मतलब <clears throat> किसी इवेंट के होने की संभावना जब आप निकालते हैं, जैसे आपने डाइस थ्रो किया, अब मैं डाइस थ्रो करने पे बोलूं सेवन आ जाए, भाई डाइस में होते ही छह नंबर हैं, तो वहां पे सेवन का आना आपका इवेंट नहीं होगा क्योंकि सेवन आ ही नहीं सकता। तो पॉसिबल चीजों में से जब आप गेस, जब आप निकालते हैं probability तो इवेंट होता है। ऐसे रैंडमली बोल देंगे कि भैया डाइस थ्रो करने पे ट्वेल्व आ जाए, अरे भैया होता ही नहीं तो कहां से आएगा। तो ऐसी चीजें इवेंट नहीं होती हैं। तो कल को ये मत करना कि सर हमारे हिसाब से तो डाइस थ्रो करने पे एटीन आना इज ऑल्सो एन इवेंट ना।
जो पॉसिबल हैं, एक्सपेरिमेंट करने पे जो रिजल्ट पॉसिबल है उन्हीं में से कुछ पिक करना होता है, तब इवेंट बनता है, ठीक है। चलिए अब यहां देखिए, equally likely outcomes are those that have same probability of occurring. अब जब आप probability निकालते हैं तो बहुत सारे इवेंट पॉसिबल होंगे। ऐसे इवेंट्स जिनकी probability, जिनके आने की संभावना बराबर होती है, उन्हें हम कहते हैं equally likely event. For example, हमने अगर बोला कि डाइस थ्रो करने पे इवन नंबर आने की probability और नंबर ग्रेटर देन 4 आने की probability, ठीक है। अब इवन नंबर की probability one by two, number greater than 4 आने की probability two by six, that is one by three. क्या दोनों की probability बराबर है? नहीं सर, तो ये इक्वली लाइकली इवेंट नहीं है। वहीं मैं इवन की जगह कह दूं ऑड नंबर, तो हो जाएगा वन बाय टू, तो ये दोनों कैसे हो गए? इक्वली लाइकली इवेंट हो गए, ठीक है, कि दोनों की probability बराबर है। ऐसे ही अगर मैं बोल दूं कि डाइस थ्रो करने पे 1 2 3 4 5 या 6 में से किसी एक के आने की probability, ठीक है, तो 1 की हो जाएगी वन बाय सिक्स, टू की भी वन बाय सिक्स, थ्री की भी वन बाय सिक्स, फोर की भी वन बाय सिक्स, फाइव की भी वन बाय सिक्स, सिक्स की भी वन बाय सिक्स, तो ये सारे इक्वली लाइकली हो गए, ठीक है। If E is an event then its complement. अभी देखो कॉम्प्लीमेंट की बात आ रही है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिसको आप ई डैश या फिर नॉट ई करके भी जानते हैं। <clears throat> ये होता है तब, जिसको आप कॉम्प्लीमेंट तब कहते हैं जब एक का होना दूसरे के होने की संभावना को शून्य कर दे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूं इवन नंबर आना चाहिए तो ये मेरा इवेंट हो गया, ठीक है। इवन नंबर नहीं आना चाहिए तो ये मेरा क्या हो गया, ये मेरा नॉट ई हो गया कि इवन नंबर के अलावा कुछ और आ सकता है, ठीक है। तो इन दोनों को हम कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट कहेंगे कि ऐसे इवेंट जिसमें दूसरे वाले के आने की संभावना जीरो हो जाए, डज not occur, दूसरा इवेंट, ठीक है। दो इवेंट की अगर हम चर्चा कर रहे हैं। Probability of an impossible event is zero. ऐसा इवेंट जिसके होने की संभावना नहीं है उसकी probability क्या होगी? जीरो। इन्हें हम इम्पॉसिबल इवेंट कहते हैं, जैसे कि डाइस थ्रो करने पे 8 आना होता ही नहीं है वहां पे, तो वो इम्पॉसिबल इवेंट है, उसकी probability जीरो। वैसे ही अगर कोई नंबर है 1, सॉरी मतलब कहने का मतलब यहाँ पे क्या है कि अगर कोई इवेंट का होना श्योर है तो उसे आप कहते हैं सर्टेन इवेंट या श्योर इवेंट जिसकी probability होती है 1। जैसे फॉर एग्जांपल डाइस थ्रो करने पे मेरा ये कहना है कि भैया डाइस थ्रो करने पे जो भी रिजल्ट आएगा वो 7 से कम होगा। अब ये कोई बोलने वाली बात है? तो इस तरीके का इवेंट अगर आप गेस कर रहे हैं, या फिर आप बोलते हैं कि जो भी नंबर आएगा वो 1 उसके बराबर या फिर 6 और उसके बराबर या उससे छोटा होगा, ठीक है। तो आपने क्या बोला, 1 से बड़ा 6 से छोटा, 1 और 6 इंक्लूड करके, तो भी बात सही है भैया, वो भी श्योर ही होगा, उसके अलावा कुछ हो नहीं सकता, है ना। चलो इसी तरीके के इवेंट जिसमें आपकी probability श्योर हो जाती है 100% है कि इनमें से कोई एक होगा, उसे आप कहते हैं श्योर इवेंट, probability हो जाती है 1। फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी कुछ दिनों पहले अगर आप देखेंगे या आपने सा, साल में बहुत बार होता है जब तूफान आने वाला होता है, ठीक है, समुद्र में, तो उस केस में जो भी नजदीकी शहर होते हैं वहां पे बारिश पड़ने की क्या संभावना होती है? सर हंड्रेड परसेंट की श्योरिटी है बारिश पड़ेगी ही पड़ेगी, खासकर जो तटीय क्षेत्र है वहां पे, ठीक है। ठीक वैसे ही कुछ यहाँ पे है। <clears throat> अब देखो यहाँ पे आपको अब समझना है कि भाई वो तो हो गया एक्सपेरिमेंट वाली probability, अब हम आ गए हैं थ्योरेटिकल probability पे, जहां पे हमें चीजों को करके देखने की जरूरत नहीं है, हम अपनी बुद्धिमत्ता के हिसाब से भी probability निकाल सकते हैं। इसके हिसाब से probability of an event P of E का फॉर्मूला होता है number of outcomes favourable to E. ध्यान रखिएगा भैया, number, total number of outcomes. उदाहरण के तौर पे जब मुझे डाइस थ्रो करना है तो मेरे पक्ष में कितने नंबर्स हैं, ठीक है, वो भले कितने बड़े हो कितने छोटे हो उससे फर्क नहीं पड़ता, मेरे पक्ष में है मतलब मैं उन्हें गिनूंगा, ठीक है। तो मेरे पक्ष में कितने इवेंट हैं divide by total number of outcomes. For example dice throw करने पे यदि मैंने बोला कि जो नंबर आना चाहिए वो थ्री से छोटा होना चाहिए, तो मेरे पक्ष में कौन है, वन और टू, दो नंबर्स, ठीक है। क्वांटिटी नंबर ऑफ आउटकम्स दो, टोटल कितने होंगे सर, वन से लेकर सिक्स तक कोई भी हो सकता है, तो छह आउटकम, probability टू बाय सिक्स या फिर वन बाय थ्री। किसी भी चीज की probability शून्य से बड़ी, उसके बराबर या वन से छोटी और उसके बराबर हो सकती है, इनके अलावा नहीं हो सकती। यदि आप परसेंटेज में देखेंगे तो शून्य से लेकर सौ परसेंट के बीच में, भैया हद से हद क्या होगा, सौ परसेंट सही हो गए, एक सौ बीस परसेंट थोड़ी खाली फिल्मों में सही होता है बेटा, रियल लाइफ में सौ के ऊपर नहीं होता, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए ये क्लियर हो गया जी। अब देखो यहां पे the sum of probability of all the elementary events of an experiment is one. जब भी आप हर एक इंडिविजुअल एलिमेंट्री इवेंट को पिक करते हैं और उसकी probability निकालते हैं, उनका सम करते हैं, तो आपका जवाब हमेशा वन के बराबर आता है, बशर्ते आपने सारे एलिमेंट्री इवेंट लिए हों, ठीक है। जैसे आप डाइस थ्रो करने पे वन टू थ्री फोर फाइव six का आना, अलग अलग आना, इन सब का एक एलिमेंट्री इवेंट है, इन सबके जब आप probability ऐड करोगे आपका आंसर वन ही आएगा। चाहिए तो आप ट्राई करके देखना। चलो अब ये देखो इंपॉर्टेंट है, probability of complementary events that is PE and PE dash, इन दोनों को जोड़ने पे सदैव वन के बराबर आएगा। <clears throat> मतलब अगर आपको बोल दे कोई कि भैया मेरे पास पचास बॉल्स हैं, ठीक है, उसमें एक से लेकर पचास तक नंबर्स हैं या फिर अल्फाबेट्स हैं, जो भी चीजें हैं, और उसमें बोला कि भैया या फिर ऐसा कर लो, मान लो आपके पास पचास बॉल है, एग्जाम्पल देखना भैया, पचास बॉल्स हैं जिसमें से, जिसमें क्या कहते हैं हम उन्हें, रेड बॉल्स हैं आपकी मान लो बीस और ब्लैक बॉल्स आपकी अननोन है, अब आपको नहीं पता, वो आपसे बोलेगा probability बताओ ब्लैक बॉल्स की कितनी है, तो सर ब्लैक बॉल्स की probability हम निकालेंगे 50 में से 20 माइनस करके 30 बटे 50, ये तो नंबर पता है। तब अगर कोई आपसे कह दे कि एक बैग में रेड और ब्लैक बॉल्स हैं और रेड बॉल के आने की probability है वन बाय फोर, तो बताओ ब्लैक बॉल की कितनी होगी? तो सर क्योंकि बैग में दो ही कलर हैं तो ये दोनों हो गए एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री, रेड होगा तो ब्लैक नहीं होगा, ब्लैक होगा तो रेड नहीं होगा। तो ब्लैक की probability निकालने के लिए मैं कुल probability में से वन बाय फोर माइनस कर दूंगा तो मेरा जवाब आएगा थ्री बाय फोर। ये आपको समझ में आया जी। जहां पे ई जो पीई जो होता है वो किसी एक इवेंट की बात करता है और पीई डैश जो होता है वो उसके नॉन अकरेंस की बात करता है कि रेड आएगी और रेड नहीं आएगी, और रेड नहीं आएगी तो फिर ब्लैक आएगी क्योंकि दो ही कलर की बॉल्स हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा कारवां चलता है। यहाँ पे कुछ और फॉर्मूलाज देख लेते हैं। देखो, if m outcomes are favourable to an event T, जो मैं भी आपसे मैथ्स कर भी रहा था, और n है टोटल पॉसिबल आउटकम्स, तो जो नॉन अकरेंस वाले होंगे वो होंगे n minus M. जो मैं कह रहा था आपसे भैया कि रेड टोटल बॉल्स है 50, उसमें से अगर रेड है 20 और दूसरे कलर की है तो वो नॉन रेड हो जाएंगे, तो उनकी probability हो जाएगी, उनका नंबर हो जाएगा 30, तो probability हो जाएगी 30 अपॉन फिफ्टी, इसकी 20 अपॉन फिफ्टी, यही लिखा है। देखो जो टोटल है उसको उन्होंने एन बोला, जो हमारे पक्ष में है उसको एम बोला, तो जो हमारे पक्ष में नहीं होगा, हमारे विपक्ष में होगा, वो होगा एन माइनस एम, वही हमने यहाँ पे किया, ठीक है। ये क्लियर है जी सर। देखो यहाँ पे लिखे भी है some number of outcomes favourable to E upon total outcomes m upon n, और अगर उसका नेगेटिव निकालना है मतलब वो नहीं होना चाहिए तो उसको माइनस कर देते हैं आप, ठीक है। अब यहां देखो odds in favour and odds in against, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए, ये रेशियो होते हैं, ठीक है। ऑड्स इन फेवर मतलब हमारे पक्ष में। उदाहरण के तौर पे इंडिया के किसी टीम से 10 मैच हुए हैं, 7 इंडिया ने जीते हैं, 3 जीते हैं अपोजिट टीम ने, ठीक है। इस केस में अगर आप probability निकालोगे जीतने की तो सेवन बाय टेन है, ठीक है। पर अगर आप ऑड्स इन फेवर निकालोगे तो आप बताओगे कि भैया सेवन इज टू थ्री का है मामला भैया, that is 7 match हम जीते हैं, 3 वो जीते हैं, तो इस केस में ऑड्स इन फेवर कितना हो जाएगा सेवन इज टू थ्री, तो ये इन फेवर। अब ऑड्स इन अगेंस्ट कोई बोलेगा तो थ्री इज टू सेवन, ठीक है। तो 3, इसका मतलब ये नहीं कि हर 7 में से 3 मैच हारते हैं ना, 3 मैच वो जीते हैं, 7 हम जीते हैं, ऑड्स इन फेवर 7 हम जीते हैं, 3 वो जीते हैं भैया। तो डिपेंड करता है किस पर्सपेक्टिव से, किस नजरिए से आप देख रहे हैं, तब आप निकालते हैं ऑड्स इन फेवर या ऑड्स इन अगेंस्ट। यहाँ पे probability का कॉन्सेप्ट नहीं, यहाँ पे रेशियो का कॉन्सेप्ट लगता है, पर probability में बताया जाता है क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए <clears throat> I think इसी के साथ हमारा चैप्टर होता है समाप्त। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए प्लीज हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को फॉलो करें, जहां पे आपको बहुत सारा फन लर्न कंटेंट मिलता है। इसके अलावा हमारा यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और ऐप तो है ही।
वेबसाइट और ऐप का इस्तेमाल आप हमारी ई बुक्स, बुक्स और नोट्स को प्रोक्योर करने के लिए भी कर सकते हैं। इनकी विस्तृत जानकारी के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा, उसको क्लिक करके आप हम तक पहुंच सकते हैं, अपनी रिक्वेस्ट पहुंचा सकते हैं और फिर हम आपको जरूर कॉन्टैक्ट करेंगे। आपको हमेशा हाई क्वालिटी एजुकेशन मिलता रहेगा, ये Magnet Brains का वादा है। बस आप अच्छे से पढ़ाई करें और जीवन में बहुत सक्सेसफुल हों। अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। Stay home, stay safe, take care, bye, good day, see you soon. नमस्ते।